जो लागू की गई वो Rajasthan में नहीं बल्कि अपितु पूरे देश में चर्चा का विषय थी। और Rajasthan का मॉडल गुड गवर्नेंस और जो योजनाएं थी उसका पूरे देश में चर्चा ही नहीं बल्कि उसको अंगीकार करने के लिए भी होड़ मची हुई है। ऐसे में मैं समझता हूं कि Rajasthan की जनता ने कांग्रेस पार्टी को हमारे राष्ट्रीय अध्यक्ष आदरणीय खड़गे साहब जी के नेतृत्व में राहुल गांधी जी की जो हमारी 4000 किलोमीटर जो भारत जोड़ो यात्रा निकली और उसमें जो मुद्दे राहुल गांधी जी ने लिए उनको भी लोगों ने स्वीकार किया। जो नफरत के बाजार में मोहब्बत की दुकान खोलने की जो बात थी उसको भी लोगों ने बहुत दिल से लेकर के और अत्यधिक मतदान में उनको प्रेरित किया उस बात ने भी। और हमारे Rajasthan के मुख्यमंत्री ashok gehlot जी ने जिस प्रकार की पहले 10 गारंटियां महंगाई राहत कैंप के द्वारा और फिर 7 गारंटियां जिस प्रकार से आगे वादा किया गया, जनता ने उस पर विश्वास किया है। और इन सब चीज़ों के साथ साथ जो Rajasthan में भारतीय जनता पार्टी की आपसी फूट, आपसी कलह, जो 7, 8, 9 मुख्यमंत्री स्वयंभू मुख्यमंत्री बने हुए थे, उनसे और Rajasthan की जनता के कोई भी मुद्दा उन्होंने 5 साल में प्रतिपक्ष के रूप में नहीं उठाया, उससे जनता नाराज थी और कांग्रेस पार्टी की नीतियों और कांग्रेस पार्टी के नेतृत्व और कांग्रेस पार्टी की योजनाओं से वो प्रभावित थी। इसलिए जो मतदान हुआ वो कांग्रेस के पक्ष में हुआ है। और Rajasthan में निश्चित रूप से 3 तारीख को जब मतदान का काउंटिंग होगी तो उस काउंटिंग में कांग्रेस पार्टी की पूर्ण बहुमत के साथ में सरकार बनेगी, ऐसा मुझे पूरा विश्वास है। जो जनता ने मत दिया है वो जनता ने, जो Rajasthan की सरकार ने अच्छा काम किया और संगठन और सत्ता ने समन्वय के साथ में जिस प्रकार से लोगों की सेवा की है, लोगों के बीच में रहे हैं और योजनाओं का लाभ ज़्यादा से ज़्यादा दिलाने का जो काम कांग्रेस के कार्यकर्ताओं ने किया है, उनके बलबूते पे, उनके विश्वास पे, उनकी ऊर्जा से मैं ये पूरी तरीके से आश्वस्त हूं कि Rajasthan में कांग्रेस की सरकार पुनः बन रही है।
क्या सर ओपीएस पे आपको क्या लगता है, क्या वोट पड़ा मतदाताओं ने?
बिल्कुल निश्चित रूप से देखिए, जो हमारी सरकार का मूल, जो सबसे बड़ा जो आ, काम है वो है सोशल सिक्योरिटी का। और सोशल सिक्योरिटी के बिंदु पे ओपीएस एक प्रमुख बात है जो कर्मचारियों को सोशल सिक्योरिटी प्रदान करती है। और दूसरे भी जितने भी, चाहे आप पेंशन की स्कीम को ले लीजिए, चाहे वो 25 लाख के इलाज की बात ले लीजिए, अब 50 लाख की हमने वादा किया है, गारंटी दी है। और जो पेंशन है वो पहले 1000 की थी, अब उसको 2000 की गारंटी दी है। जो किसानों के लिए बिजली की जो माफ़ है, बच्चों को ले पढ़ाने के लिए लैपटॉप फ्री में देने की बात है, गृह लक्ष्मी योजना के तहत जो दस हजार रुपये प्रत्येक परिवार की महिला मुखिया के खाते में कांग्रेस की सरकार बनने पे हम उसको सशक्त बनाने के लिए, उसको महंगाई से राहत देने के लिए, आ, उसकी सोशल सिक्योरिटी के लिए, उसके सम्मान के लिए जो दे रहे हैं, वो भी बहुत बड़ा मुद्दा रहा और लोगों ने उसको स्वीकार किया। आप देख सकते हैं कि माता बहनों ने पुरुषों के मुकाबले अधिक मतदान किया है। युवाओं ने भी बढ़ चढ़ करके कांग्रेस की सरकार ने जो नौकरियां दी हैं और जो आगे 4 लाख सरकारी नौकरियां देने की जो वादा किया है, उसको भी घोषणा पत्र में उसको भी उन्होंने बहुत अप्रिशिएट किया, क्योंकि भारतीय जनता पार्टी ने पहले भी नौकरियों में हमारे से पीछे थी और अभी भी उन्होंने 2.5 लाख की बात की है। तो मैं समझता हूं कि ये सब चीज़ें मिला करके जो मतदान हुआ है उसके बाद में जो रुझान पब्लिक से आ रहे हैं, जो मीडिया से आ रहे हैं, जो राजनीतिक विश्लेषक हैं उनसे आ रहे हैं, उनसे सबसे एक ही बात निकल के आ रही है कि राज नहीं बदलेगा, रिवाज बदलेगा और कांग्रेस पार्टी पुनः राजस्थान में पूर्ण बहुमत के साथ सत्ता में आएगी।
लेकिन सर, धार्मिक ध्रुवीकरण आपको क्या लगता है कि क्या उसने असर डाला? दूसरा, क्या पेपर लीक से आपके जो नए वोटर हैं युवा मतदाताओं पे, उन पे असर पड़ा, क्या वो प्रभावित हुए?
देखिए, धार्मिक ध्रुवीकरण उनका प्रमुख एजेंडा होता है भारतीय जनता पार्टी का, लेकिन हमारी सरकार ने जिस प्रकार से सबको साथ लेकर के काम किए, मंदिरों में काम किए और सब धर्म के लोगों को, संतों को, जो मौलवियों को, सबको बुला करके कोरोना काल में सबकी राय लेकर के जो काम किया, उससे राजस्थान में इनका ये जो एजेंडा है धार्मिक ध्रुवीकरण का, हिंदू मुस्लिम करने का, वो नहीं चल पाया। और राजस्थान की जनता ने कहा इससे पेट नहीं भरता है, जो हमें संबल मिलता है वो 25 लाख रुपए फ्री इलाज से मिलता है, हमें जो संबल मिलता है वो पेंशन से मिलता है, ओपीएस से मिलता है, हमें संबल मिलता है वो फूड पैकेट जो अन्नपूर्णा जो हमारी स्कीम है उससे मिलता है।